नमस्कार मैं हूँ आपका गगन और आज हम बात करेंगे एफिलेट मार्केटिंग के बारे में वैसे तो ऑनलाइन अपने ब्लॉग से पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके हैं जैसे कि एड़र्टाइजिंग, सर्विसेज प्रोवाइड करना या किसी चीज़ को बेचना पर आज जिस तरीके के हम बात करने जा रहे हैं उससे कमाई के जरीए जो हैं वो बहुत बढ़ जाते हैं एफिलेट मार्केटिंग एक ऐसा सेगमेंट है जिससे आप अच्छी कासी मोटी कमाई कर सकते हैं लेकिन इसके लिए भी हाड़ वर्क की ज़रूरत है आज हम जानेंगे एफिलेट मार्केटिंग क्या है एफिलेट मार्केटिंग कैसे काम करती है एफिलेट मार्केटिंग से रिलेटेड कुछ डेफिनेशन और एफिलेट मार्केटिंग में पूछे जाने वाले सवाल और उनके जवाब तो affiliate marketing क्या है? सबसे पहले इस बारे में बात करते हैं affiliate marketing, marketing का एक ऐसा तरीका है जिसमें कोई व्यक्ति अपने किसी source जैसे की blog या website के द्वारा किसी other company या organization के products को promote करता है या recommend करता है और इसके बदले वो company या organization उस व्यक्ति को कुछ commission देती है अलग-अलग products के हिसाब से अलग-अलग commission होता है और ये commission sale का कुछ percentage होता है या फिर कुछ निश्यत राशी भी हो सकती है ये products कुछ भी हो सकते हैं web hosting से लेकर कपड़े, electronic या फिर कुछ और affiliate marketing कैसे काम करती है? जो company या organization अपने products promote करना चाहती है वो अपना affiliate program offer करती है अब कोई अन्य व्यक्ति जैसे कोई blog या website honor उस program को join करता है तो company या organization उसे अपने blog या website पर उनके products promote करने के लिए कोई banner या link देते हैं अब अगले कदम में वो व्यक्ति अपने blog या website पर उस link या banner को अलग-लग परकार से लगाता है अब उस व्यक्ति के blog या website पर बहुत से visitors आते हैं जब कोई visitor उस link या banner पर click करके affiliate program offer करने वाली company या organization की website पर पहुँचता है और कोई चीज खरीता है या किसी service के लिए sign up करता है तो उसके बदले में वो company या organization उसे commission देती है affiliate program से संबंदित कुछ definition सबसे पहले affiliates affiliates उन्हें कहा जाता है जो व्यक्ति किसी affiliate program को join करके उनके products को अपने source जैसे की blog या website पर पर परमोट करते हैं affiliate marketplace कुछ ऐसी companies जो अलग-अलग विश्व में affiliate program ओफर करती है और उन्हें affiliate marketplace कहा जाता है affiliate ID affiliate programs के द्वारा हर एक affiliate को एक unique ID दी जाती है जो sales में जानकरियां जुटाने में help करती है affiliate link हर एक affiliate को अलग-अलग products की promotion के लिए कुछ links प्रवाइड किये जाते हैं जिन पर click करके visitors किसी भी other website पर पहुंचते हैं जहां वो कोई product खरीच सकते हैं इन links के द्वारा ही affiliate program वाले sales को ट्रैक करते हैं commission वो amount जो affiliate को हर sale के हिसाब से परदान की जाती है यह sale का कुछ percent हो सकता है या फिर पहले से निश्चित या decided कोई राशी link clocking जादतर affiliate links लंबे और दिखने में अजीब से लगते हैं ऐसे links को URL shortners का परियोग करके इस्तेमाल करके उन्हें छोटा किया जाता है affiliate manager कुछ affiliate programs के द्वारा affiliates की मदद के लिए उन्हें सुझाओ यानि tips देने के लिए कुछ व्यक्ति निउक्त किये जाते हैं वो affiliate manager कहलाते हैं payment modes इसका अर्थ है कि वो medium जिसके द्वारा आपको आपकी commission दी जाएगी अलग-अलग affiliates, अलग-अलग mods के द्वारा आपको payment mode देते हैं जैसे कि check, write, transfer या paypal आदी payment threshold वो new term यानि minimum राशी जिसे आप जब earn कर लेंगे तो आपको बंती payment आपको मिल जाएगी जैसे किसी में 5,000, किसी में 2,000, किसी में 1,000 या किसी में minimum 500 पे अगर आपका affiliate commission बन जाता है तो वो payment आपको मिल जाती है affiliate marketing से related अक्सर पूछे जाने वाले सवाल और उनके जवाब तो चलिए affiliate marketing के बारे में इतना सब जान लेने के बाद कुछ ऐसे प्रशनों के उत्तर जानते हैं जो अक्सर आपके मन में affiliate marketing के विशे में आ सकते हैं क्या एक ही website पर affiliate marketing और ad networks जैसे की adsense को यूज किया जा सकता है जी हाँ affiliate marketing और ad networks को एक साथ use किया जा सकता है कहीं लोगों के लिए affiliate marketing ad networks के मुकाबले कमाई का बढ़िया source है क्या affiliate marketing के लिए blog यα website होणा जरूरी है जरूरी तो नहीं है पर फिर भी affiliate marketing से पैसे कमाने का सबसे बढ़िया सोर्स ब्लॉग या फिर वैबसाइट है एफिलेट मार्केटिंग से जोडने के लिए क्या कोई खास कोर्स इतियाद करना पड़ता है जी नहीं आपको बस उसके समंदी कुछ बेसिक नॉलेज होनी चाहिए लेकिन अगर आप इसकी डेप्ट में जाना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सारे फ्री या फिर पेड कोर्स गूगल पर अवेलेबल है वैबसाइट पर अवेलेबल है जो आप ले सकते हैं आपको यह पता लगाना होगा कि कौन सी कंपनी या कौन सी ओर्गनेजेशन यह प्रोग्राम ओफर करती हैं गूगल सर्च कब काम आएगी सिंपली उस कंपनी का नाम और एफिलेट वर्ड के साथ सर्च करें इस परकार आप जान पाएंगे कि वो कंपनी एफिलेट प्रोग्राम ओफर करती है या नहीं वैसे भी इंटरनेट पर धेरो ब्लॉग्स हैं जहां आप पता कर सकते हैं कि कौन सी कंपनी या कौन सी ओर्गनेजेशन यह प्रोग्राम ओफर करती है या नहीं हम affiliate marketing से कितने पैसे कमा सकते हैं यह completely आप पर depend करता है कि आप कितने visitors को program की तरफ आकरशित कर पाए हैं और उनसे कितनी sale हुई है उसे हिसाब से ही आपको commission मिलेगा